बाबा नीब करोली, जिन्हें Hanuman ji का अवतार माना जाता है। अनूप कुमार सक्सेना कक्षा सेवन के छात्र थे जब महाराज जी उनके घर गए और उनसे पूछा, तुम क्या बनना चाहते हो? उन्होंने जवाब दिया, डीएम, जिला मजिस्ट्रेट, क्योंकि उनके दादा एक आईसी डेस अधिकारी थे। बाबा ने कहा, आप बंबई या कलकत्ता के डीएम बन सकते हैं, लेकिन इसका क्या फायदा है? आपको घर से एक टेलीग्राम मिलेगा और आपके माता पिता की मृत्यु के समय तक आप वहां पहुंच भी नहीं पाएंगे। आप डॉक्टर बनिए, आप डॉक्टर बनने के लिए ही पैदा हुए हैं। आप घर पर अपने माता पिता की और बाहर दूसरे लोगों की सेवा करेंगे और आप मेरठ में शिक्षित होंगे। परिवार की डॉक्टरी के पेशे में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन अनूप कुमार अपनी परीक्षा में सफल हुए और उन्होंने मेरठ मेडिकल कॉलेज जाने के लिए आवेदन भरा। वह डीएम नहीं बने, बल्कि अपने बचपन की आकांक्षाओं और परिवार की आकांक्षाओं के विपरीत वह एमडी, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन बन गए। उन्होंने बाबा की भविष्यवाणी के अनुसार अपना क्लिनिक खोला और अपने माता पिता की देखभाल की।